पाँच पाँच दस, पाँच पंद्रह, दो सत्रह, दो उन्नीस, दो इक्कीस, बाईस, तेईस।
हेलो गुड मॉर्निंग मेरे प्यारे दोस्तों। तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों आज के video में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि Saudi Arabia में कितना salary milta hai, कितने दिनों के बाद मैं पैसा India भेजता हूं और कितना पैसा भेजता हूं। तो बने रहिए हमारे video के साथ पूरे लास्ट तक। और आप लोगों से हर बार की तरह इस बार भी वही रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि आप लोगों ने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड, सॉरी दोस्तों रेड नहीं, अब वाइट वाला बटन को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस ज़रूर कर दीजिएगा। तो video को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों आप लोगों के पता है कि मेरा salary बहुत कम है और एक्स्ट्रा कोई काम नहीं मिलता है। कभी-कभी कोई ट्रक वाला आता है और बोलता है चलो घास उतारना है, तो तीस रियाल चालीस रियाल दे देते हैं सब। यानी कि India का, ए, India का आपका हो गया छः सौ आठ सौ, मतलब India का हो जाता है। तो कभी-कभी महीने में एक बार या दो महीने पर कभी-कभी मिलते हैं वो लोग, तो मतलब लेकर के जाते हैं, तो यही तीस रियाल चालीस रियाल मिल जाता है। बाकी तो पूरा महीना काम करने के बाद से दोस्तों हमें जो मिलता है वो आप लोगों को पता है। मैंने पहले भी आप लोगों से video में बता दिया है कि मेरी salary कितनी है, और आज भी मैं आप लोगों को बता देता हूं कि मेरी salary कितनी है। तो दोस्तों पूरा महीना काम करने के बाद से ये दो नोट मिलता है, देख सकते हैं। यही दो नोट मेरे पूरे महीने का salary है, यानी पाँच पाँच सौ, यानी एक हज़ार रियाल, और बाकी प्लस खाना पीना। और दोस्तों मैं बता दूं कि यहाँ से पैसा लगाने में भी बहुत ज़्यादा झंझट है दोस्तों, क्योंकि यहाँ पर बैंक नहीं है, बैंक बहुत दूर है, हाइल, हाइल सिटी, यानी कि हाइल जाना पड़ेगा, और हाइल जाने के लिए हमें कम से कम सौ डेढ़ सौ रियाल खर्च आ जाएगा। सौ डेढ़ सौ रियाल यानी कि दो तीन हज़ार India का खर्च हो जाएगा। इसलिए हम खुद नहीं जाते हैं पैसा लगाने के लिए, किसी को देना पड़ता है। दोस्तों कम salary होने के नाते हम जो है कि दो तीन महीने का पैसा इकट्ठा कर लेते हैं, तब जाकर के एक ही बार जाकर के लगाते हैं, यानी कि किसी को देते हैं लगाने के लिए। तो हम जो है कि अपने मालिक को ही देते हैं, मालिक ही हमारे लेकर के जाते हैं। तो दोस्तों आज मैं आप लोगों को बता दूं कि कितना पैसा मैं लगाने जा रहा हूं India, तो पहले आपको गिन करके दिखाने वाला हूं।
पाँच पाँच दस पंद्रह सत्रह उन्नीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस यानी साढ़े पच्चीस सौ रियाल मेरे पास टोटल पैसा है। टोटल पैसा है साढ़े पच्चीस सौ रियाल है। इसमें से अपना खर्चा पानी भी निकालना है हमें, तो हम जो है कि इसमें से सौ रुपया अपने खर्चे के लिए निकाल लेते हैं। ये देख सकते हैं सौ रियाल अपने खर्चे के लिए निकाल लेते हैं। बाकी के साढ़े चौबीस सौ रियाल हम इंडिया लगा देंगे। और दोस्तों मेरे पास छुट्टा भी कुछ पैसा है, वो भी मेरे खर्च के काम आएगा। ये देख सकते हैं यहाँ पर छुट्टा पैसा मेरे पास तीस रियाल है। ये देख सकते हैं एक दो तीन यानी कि तीस रियाल है। ये एक सौ तीस रियाल अपने लिए रखेंगे, बाकी का जो चौबीस सौ पचास रियाल है वो मैं इंडिया भेज देंगे।
हाँ तो दोस्तों अभी के लिए बाय बाय, फिर मिलेंगे आपसे किसी अगले video में। अगर आप लोग जानना चाहते हैं कि मैं यूट्यूब से कितना कमाता हूं Saudi Arabia रह करके, तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। अगर आप लोगों ने ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट किया कि यूट्यूब से कितना कमाते हो, तो मैं उसके लिए अलग से एक video ज़रूर बताऊंगा और मैं टोटल जानकारी दूंगा कि कितना मैं कमाता हूं, कितना व्यू पे कितना डॉलर बनता है। तो दोस्तों कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो आप लोग भी जाते जाते video को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। ओके दोस्तों, बाय।